नमस्कार दोस्तों, त्योहारों का सीज़न चल रहा है। सभी के घरों में त्योहारों की तैयारियाँ चल रही हैं। सभी लोग मिठाइयाँ और नमकीन वगैरह, मठरी वगैरह मार्केट चलाते हैं। मार्केट में सभी को पता है बहुत सारी चीज़ें मिलावट की आ रही हैं, तो हम क्यों ना शुद्ध मिठाई अपने घर पर तैयार करें। आज हम बनाने वाले हैं बिना चाशनी, बिना मावा, बिना गैस जलाए ये हमारी मखाना बर्फ़ी, जो कि 30 ग्राम के करीब हमने मखाना लिया है और इतने में से बहुत सारी बर्फ़ी तैयार हो जाती है। पैन को हमने चढ़ा दिया है, मखाना इसमें डालकर हम थोड़ा मसा मखाने को रोस्ट करेंगे। मखाना रोस्ट करने का रीज़न ये होता है कि मखाना बहुत आसानी से ग्राइंड हो जाता है, इसकी नमी निकल जाती है। बस इस तरह से दो मिनट तक हम मीडियम आंच पर इसे अच्छी तरह से रोस्ट कर लेंगे। आप देख सकते हो कि मखाना अच्छी तरह से ये क्रंची हो चुका है। अब हम गैस को ऑफ करेंगे और मखाना को ठंडा करके इसे एक फाइन इसका हम पाउडर बनाएंगे। ये देखिए, मखाने का पाउडर बिल्कुल फाइन तैयार हो चुका है। इसी तरह से हमने मखाने को जैसे पीसा है, हम चीनी को भी बिल्कुल फाइन ही इसका भी पाउडर तैयार करेंगे। हमने 30 ग्राम मखाना लिया था, तो हम इधर करीब 50 से 60 ग्राम मिक्सी में हमने चीनी को पीस लिया है। अब हमने डेसिकेटेड नारियल को भी अच्छी तरह से ग्राइंड कर लेना है। देख सकते हो, ये हमारा डेसिकेटेड नारियल का बिल्कुल फाइन पाउडर इसका भी बन चुका है और तीनों चीज़ों को हमने अच्छी तरह से ग्राइंड कर लिया है। ये देखिए, सारी चीज़ें हमारी अच्छी तरह से तैयार हो चुकी हैं। ये देखिए, दो चम्मच हम इसमें मिल्क पाउडर डाल रहे हैं। यदि आपके पास मिल्क पाउडर है तो ज़रूर डालिए, बर्फ़ी का टेस्ट बिल्कुल मिल्की आएगा। और कुछ इस तरह से चम्मच की सहायता से या हाथ की सहायता से आप अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लें। बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स करना है क्योंकि सारी चीज़ें एक सार हो जानी चाहिए। ये देखिए, इसमें हमने आधा चम्मच के करीब कस्टर्ड पाउडर डाला है। इसका फ्लेवर बढ़िया आता है। है आपके पास तो ज़रूर डाल लें, अन्यथा स्किप भी कर सकते हैं। मेरे पास में था तो मैंने डाल दिया क्योंकि इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। और बस हाथ की सहायता से इस तरह से सारी चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, बहुत ही अच्छे से सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद ही आगे का प्रोसेस हम शुरू करेंगे। ना हमें गैस जलाना है, ना ही हमें कोई चाशनी तैयार करनी है। चीनी को हमने पाउडर करके ही इसमें मिक्स कर दिया है। और ये देखिए, ये बॉईल किया हुआ बिल्कुल ठंडा फ्रिज का रखा हुआ दूध है, जो कि दो से तीन चम्मच हमने दूध इसमें डाल दिया है। और बस इस तरह से हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा जो मिक्स किया हुआ मिक्सचर था वो हमने निकाल लिया है, ज़रूरत पड़ सकती है बाद में, तो बाद में हम फिर ऐड कर लेंगे। और कुछ इस तरह से देख सकते हो, एक दो फॉर्म में इसको तैयार करना है। ये देखिए, बहुत अच्छे से हमारा चार से पाँच चम्मच ही इसमें दूध लगा है, ज़्यादा दूध नहीं लगा। आप देख सकते हो कटोरी में सारा दूध बच चुका है और जो हमने मिक्सचर निकाल के रखा था वो भी हमने इसमें ऐड कर लिया है। ये देखिए, बहुत अच्छे से इसको हमने एक डो फॉर्म में तैयार कर लिया है। ये देखिए, यदि हाथ में चिपक रहा है तो आप थोड़ा सा घी या नारियल का तेल लगा सकते हैं। ये देखिए, बहुत अच्छे से हमारा ये डो तैयार हो चुका है मिक्सचर वाला। अब इसे हम दूध को साइड में रखेंगे। दूध हमारा करीब चार से पाँच चम्मच दूध इसमें लगा है।